सब्सक्राइब करें pk cyber planet को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए।
हेलो दोस्त, pk cyber planet में आपका स्वागत है। आज का देखिए टॉपिक हमारा है उम्र पर आधारित प्रश्न। अब देखिए इसको हम रेशियो मेथड से आपको बताएंगे कि आप रेशियो मेथड से कैसे क्वेश्चन को आप हल करेंगे, उम्र पर आधारित प्रश्न। देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, तीन वर्ष पूर्व पिता की उम्र पुत्र के उम्र की सात गुनी थी। देखिए यहाँ पर दिया है तीन वर्ष पूर्व पिता की उम्र पुत्र के, के उम्र की सात गुनी थी। इस समय पिता की उम्र पुत्र के उम्र की पांच गुनी है, तो पिता एवं पुत्र की आयु क्या है। अब देखिए इसको आप रेशियो मेथड से आप कैसे सॉल्व करेंगे, आज हम आपको यह बताएंगे। अब देखिए तीन वर्ष पूर्व उनके बीच का देखिए रेशियो क्या है। तीन वर्ष पूर्व पिता की उम्र पुत्र के उम्र की सात गुनी है। तो यहां देखिए फादर और सन। अब देखिए जो पिता की उम्र है पुत्र की उम्र का कितना गुना है, सात गुना। यदि हम पुत्र का वन मानेंगे तो पिता का कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। यह रेशियो कब होगा, तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले। अब यहाँ पर देखिए रेशियो लगा देंगे। फिर देखिए कहा है इस समय, इस समय पिता की उम्र पुत्र के उम्र की पांच गुनी है। अब देखिए वर्तमान में उनका रेशियो क्या है, जो पिता की उम्र है पुत्र के उम्र का कितना गुना है, पांच गुना। यदि पुत्र का वन है तो पिता का कितना हो जाएगा, पांच। अब यहां पर देखिए हमारा रेशियो क्या बना, सेवन is to one. और यह रेशियो देखिए कब बना, तीन वर्ष पूर्व। और दूसरा देखिए रेशियो क्या बना, फाइव is to one. यह रेशियो कब है, वर्तमान में। अब देखिए इसको आप ट्रिक के माध्यम से आप कैसे हल करेंगे, ट्रिक के द्वारा इसको आप कैसे हल करेंगे। अब देखिए सबसे पहले इन दोनों का अंतर करेंगे, इन दोनों का क्या करेंगे, अंतर करेंगे। और यहां पर देखिए इस तरह के क्वेश्चन में आपको तीन चीज को ध्यान देना पड़ेगा। एक आपका देखिए प्रेजेंट, प्रेजेंट एज, एक आपका देखिए बिफोर और एक आपका आफ्टर। तीन एज आपको मिलेगा, एक आपका बिफोर पहले का एज, एक आपका देखिए प्रेजेंट एज वर्तमान, और एक आपका देखिए आफ्टर फ्यूचर का। अब देखिए यदि आपको बिफोर से प्रेजेंट में जाना है, कहां से, पूर्व से आपको कहां जाना है, वर्तमान में, तो आप क्या करेंगे, प्लस करेंगे। यदि आपको प्रेजेंट से कहां जाना है, आफ्टर में, तो आप क्या करेंगे, प्लस करेंगे। यदि आपको आफ्टर से कहां जाना है, प्रेजेंट में, तो आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यदि आपको प्रेजेंट से कहां जाना है, बिफोर, तो आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन में पूर्व दिया रहेगा या आफ्टर दिया रहेगा, पूर्व का रेशियो दिया रहेगा और बाद का रेशियो दिया रहेगा और वर्तमान का रेशियो दिया रहेगा। यहां पर देखिए जो आपका एज का अनुपात दिया रहेगा, पहले का दिया रहेगा या बाद का दिया रहेगा और वर्तमान का। अब यहां पर देखिए चाहे पूर्व दिया हो चाहे बाद का दिया हो, तो सबसे पहले हम रेशियो बनाएंगे। रेशियो इस तरह बनाएंगे। अब देखिए जो पूर्व या बाद का रेशियो दिया है, जो आप रेशियो बनाए हैं पूर्व और बाद का, उसका आप क्या करेंगे, अंतर करेंगे। अब देखिए जब इसका आप अंतर करेंगे तो अंतर कितना आएगा, छः का। कितने का, सेवन में से वन माइनस करेंगे कितना बचेगा, सिक्स बचेगा अपान। अब इसका देखिए तिर्यक मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, सेवन। इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, फाइव। दोनों का अंतर करेंगे, दोनों का डिफरेंस करेंगे, दोनों का क्या करेंगे, अंतर। अब देखिए इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, सात, और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, पांच। और दोनों का हम क्या करेंगे, अंतर। अंतर करेंगे तो अंतर कितना आएगा, दो। अंतर करेंगे तो कितना आएगा, दो। उसको हम क्या करेंगे, अपान में लिख लेंगे। अब देखिए चाहे पूर्व का पूर्व का रेशियो दिया हो चाहे बाद का रेशियो दिया हो, यहां पर हम ध्यान देंगे कि पूर्व दिया है कि बाद दिया है, बिफोर दिया है कि आफ्टर दिया है। अब देखिए जितने वर्ष पहले या जितने वर्ष बाद दिया रहेगा उसका हम इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, चाहे बाद दिया हो चाहे पूर्व दिया हो। तो यहाँ देखिए तीन वर्ष पूर्व दिया है तो हम क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन। अब देखिए यह जो नाइन आया है किसके बराबर आएगा, वन के बराबर आएगा। किसके बराबर आएगा, वन के बराबर। वन के बराबर कितना आया है, नाइन। अब आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है कि वर्तमान आयु क्या होगा या बाद का आयु क्या होगा या पहले का आयु क्या होगा। तो यहां पर देखिए पूछा है पिता एवं पुत्र की आयु क्या है। तो यहां पर देखिए वर्तमान आयु पूछा है। अब यहां पर देखिए वर्तमान का रेशियो क्या है, फादर का रेशियो कितना है, फाइव है, और सन का रेशियो कितना है, वन है। तो पिता की उम्र हो जाएगी, पिता का उम्र। अब देखिए एक रेशियो बराबर कितना है, नौ, और हमको किसके बराबर निकालना है, फाइव के बराबर। तो फाइव बराबर क्या हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, पिता की उम्र कितना हो जाएगा, पैंतालीस वर्ष। अब पुत्र की उम्र निकालेंगे उम्र। अब देखिए एक बराबर कितना दिया है, नौ, और आपको कितने बराबर निकालना है, एक।
तो यहाँ पर देखिए पिता की उम्र कितना हो जाएगी, पैंतालीस साल, फोर्टी फाइव ईयर्स, और पुत्र का कितना हो जाएगा, नाइन ईयर्स। ये चीज आपको ध्यान में रखना होगा। देखिए बिफोर, बिफोर से आपको कहाँ जाना है, प्रेजेंट, और प्रेजेंट से आपको कहाँ जाना है, आफ्टर। यदि मान लीजिए इस रेशियो में रखेंगे, इस रेशियो से निकालेंगे। अब देखिए बिफोर से आपको कहाँ जाना है, प्रेजेंट में जाना है, तो आप क्या करेंगे, प्लस करेंगे। जैसे यहाँ पर बिफोर है, बिफोर से आपको कहाँ जाना है, प्रेजेंट, और प्रेजेंट से आपको कहाँ जाना है, आफ्टर, तो आप क्या करेंगे, प्लस करेंगे। आफ्टर है, आफ्टर से आपको कहाँ जाना है, प्रेजेंट, तो आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। प्रेजेंट से आपको कहाँ जाना है, बिफोर, तो आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यहाँ पर देखिए आपको एक चीज ध्यान देना होगा, इस क्वेश्चन में देखिए पूर्व दिया रहेगा और बाद दिया रहेगा। क्या दिया रहेगा, पूर्व और बाद दिया रहेगा। तो सबसे पहले हम पूर्व या बाद का रेशियो निकालेंगे। तो रेशियो देखिए आया हमारा फादर और सन का ratio seven is to one, और प्रेजेंट रेशियो हमारा क्या आया, five is to one. First of all हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो पूर्व का रेशियो दिया है या बाद का रेशियो दिया है उसका हम अंतर करेंगे। इन दोनों का देखिए अंतर करेंगे तो अंतर कितना आएगा, सिक्स आएगा। अब इसका मल्टीप्लाई इधर और इसका मल्टीप्लाई इधर, और मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों का क्या करेंगे, अंतर करेंगे। इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे सेवन आएगा, और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, फाइव, और दोनों का अंतर आएगा कितना, दो। दो को हम क्या करेंगे, बटा में लिख लेंगे। फिर मल्टीप्लाई करेंगे पूर्व, जितने वर्ष पूर्व कहा रहेगा या जितने वर्ष बाद कहा रहेगा, यदि पूर्व कहा हो चाहे बाद कहा हो, उस रेशियो से हम क्या करेंगे, उस ईयर से हम क्या करेंगे, जितने वर्ष पूर्व या जितने वर्ष बाद कहा रहेगा उससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए मल्टीप्लाई करेंगे, हल करेंगे तो हमारा जो आएगा वो किस रेशियो बराबर आएगा, जो हमारा आंसर आएगा वन बराबर आएगा। वन बराबर आपका कितना आ गया, नाइन। अब यहाँ पर पिता एवं पुत्र की आयु पूछा है, यदि बिफोर का पूछा रहेगा तो यह रेशियो लगाएंगे, वर्तमान का पूछेगा या प्रेजेंट एज पूछेगा तो आप इस रेशियो से लगाएंगे। तो यहाँ देखिए वन बराबर नाइन है, तो पिता का उम्र कितना हो जाएगा, nine is to five, nine into five, forty five हो जाएगा। पुत्र का उम्र नाइन इंटू वन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल देखिए, ने, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इस समय पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा है कि इस समय, इस समय का मतलब क्या, प्रेजेंट एज का बात कर रहा है कि वर्तमान समय में एज क्या है। इस समय पिता की उम्र पुत्र के उम्र की पांच गुनी है। तीन वर्षों बाद पिता की उम्र पुत्र के उम्र की चार गुनी होगी। पिता एवं पुत्र की वर्तमान आयु बताएं। अब यहाँ देखिए, यह देखिए प्रेजेंट एज दिया है फादर और सन। अब देखिए जो पिता की उम्र है पुत्र के उम्र का कितना गुना है, पांच गुना। यदि पुत्र एक वर्ष का होगा तो पिता कितने वर्ष का होगा, पांच वर्ष। पिता की उम्र पुत्र के उम्र का कितना गुना है, पांच गुना। यह कब, इस समय, प्रेजेंट एज। अब देखिए प्रेजेंट एज का रेशियो क्या है पिता और पुत्र के बीच का, फाइव is to one. अब देखिए तीन वर्षों बाद, आफ्टर थ्री वर्ष, तीन वर्षों बाद, तीन वर्ष बाद पिता की उम्र पुत्र के उम्र की चार गुनी है। तीन वर्ष बाद जो पिता की उम्र है पुत्र के उम्र का कितना गुना है, फोर टाइम्स, चार गुना। यानी कि पुत्र कितने का है, वन का है, तो फादर कितने का हो जाएगा, फोर का। इन दोनों के बीच में रेशियो कितना आया, फोर is to five. तो अब देखिए इसको आप कैसे हल करेंगे। हम बताए थे चाहे बिफोर का रेशियो दिया हो चाहे आफ्टर का रेशियो दिया हो, सबसे पहले हम उसका डिफरेंस करेंगे, अंतर करेंगे। अंतर देखिए कितना आया, चार में से वन माइनस करेंगे कितना आएगा, थ्री आएगा।
अपान इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे और इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे। अब देखिए वन का मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे कितना आएगा, फाइव। फोर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे कितना आएगा, फोर आएगा। दोनों का अंतर निकालेंगे, दोनों का अंतर। अब देखिए दोनों का अंतर निकालेंगे तो अंतर क्या आएगा, वन, और वन को हम कहाँ लिख देंगे, बटा में। अब यहाँ पे देखिए बाद, चाहे बाद दिया हो चाहे पहले दिया हो या पूर्व दिया हो, जितने वर्ष पूर्व या जितने वर्ष बाद दिया रहेगा उससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। हो यहाँ पर देखिए चाहे बाद दिया हो चाहे पूर्व दिया हो, उससे हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। और डिफरेंस किसका करेंगे, पूर्व वाले रेशियो या बाद वाले रेशियो का। डिफरेंस किए, अंतर किए, अंतर कितना आया, थ्री। फिर इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे और इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे, दोनों का अंतर करेंगे। अंतर करने पर जितना आएगा उसको हम नीचे लिख देंगे, और जितने वर्ष पहले कहा हो या बाद कहा हो उससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ देखिए तीन वर्ष बाद कहा है, थ्री से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यह कितना आएगा, नाइन। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यह किसके बराबर आएगा, वन बराबर आएगा। किसके बराबर आएगा, वन बराबर आएगा। अब देखिए जब आपको वन के बराबर मालूम हो गया तो आप जाए जितने के बराबर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पूछा है पिता एवं पुत्र की वर्तमान आयु बताइए। अब देखिए वर्तमान आयु का रेशियो क्या है, five is to one, five is to one. तो यहाँ देखिए वन बराबर इतना दिया है, तो निकालेंगे पिता की उम्र, पिता की उम्र वन बराबर आपका कितना दिया है, नाइन दिया है, और आपको निकालना किसके बराबर, फाइव के बराबर, कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव। फिर देखिए पुत्र का निकालना है, पुत्र की उम्र नाइन इंटू वन। अब देखिए पिता कितने साल का है, पैंतालीस साल का, फोर्टी फाइव इयर्स, और पुत्र कितने वर्ष का है, नाइन इयर्स, नौ साल का। अब देखिए इस मेथड से आप उम्र के फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आप हल कर सकते हैं। आपको केवल हम दो ट्रिक बताएंगे, एक ट्रिक बता दिए हैं, एक ट्रिक और है। दो ट्रिक के माध्यम से आप पूरे एज के क्वेश्चन को आप हल कर सकते हैं, केवल ट्रिक के माध्यम से। दो ही ट्रिक है, दो ट्रिक बताएंगे, एक ट्रिक आपको बता दिए हैं और नेक्स्ट अगला ट्रिक हम आपको बताएंगे अगले वीडियो में। और आप पूरे क्वेश्चन को आप ट्रिक के माध्यम से हल कर सकते हैं, केवल दो ट्रिक। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।